Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 26 जनवरी 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनाकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 के लिए किसे चुना गया है, तो इसका सही जवाब था राजेंद्र कुमार भंडारी। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि राष्ट्रीय पर्यटन दिवस यानी नेशनल टूरिज्म डे कब मनाया जाता है, तो इसका सही जवाब था 25 जनवरी। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। पहला बोडोलैंड प्रादेशिक क्षेत्र समझौता दिवस यानी BTR Bodoland territorial region accord day किस राज्य में मनाया गया है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी असम। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने असम के कोकराझार में पहले बोडोलैंड प्रादेशिक क्षेत्र समझौता दिवस के उद्घाटन समारोह को संबोधित किया। बीटीआर समझौते पर पिछले साल 27 जनवरी 2020 को केंद्रीय सरकार, असम सरकार, national democratic front of Bodoland के सभी चार गुटों और तत्कालीन बोडोलैंड प्रांतीय परिषद प्रमुख हगराम मोहिलरी द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। यहाँ तस्वीर में देखिए, बोडोलैंड प्रादेशिक क्षेत्र में सड़क विकास के लिए 500 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो आठवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल किस राज्य में आयोजित किया जाएगा, तो इसका सही जवाब है असम। बात करें यहाँ पर असम की तो इसके फोक डांस में आता है Bihu, UNESCO world heritage sites में आता है Kaziranga national park, national parks में आता है Kaziranga national park, Manas national park, Rajiv Gandhi national park, Orang national park और डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। असम की कैपिटल है डिस्पुर, गवर्नर है जगदीश मुखी और चीफ मिनिस्टर है सर्बानंदा सोनोवाल। अगला क्वेश्चन देखो, राष्ट्रीय मतदाता दिवस यानी नेशनल वोटर्स डे 2021 की थीम क्या है, तो इसका सही जवाब है option number B, making our voters empowered, vigilant, safe and informed. तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2011 के बाद से हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है। भारत के चुनाव आयोग के स्थापना दिवस को चिन्हित करने के लिए दिवस मनाया जाता है।
इस वर्ष की theme making our voters empowered, vigilant, safe and informed है। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्री Ravishankar Prasad e EPIC elector photo पहचान पत्र यानी इलेक्टर फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड्स कार्यक्रम का शुभारंभ करेंगे और ई एपिक वितरित करेंगे। यहाँ पर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो इस आयोजन के दौरान राष्ट्रपति ने वर्ष 2020-21 के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए और ईसीआई के वेब रेडियो यानी हेलो वोटर्स को भी लॉन्च किया। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है 24 जनवरी। अगला क्वेश्चन देखो, स्पेस एक्स ने एक रॉकेट से कितने सैटेलाइट लॉन्च कर भारत का रिकॉर्ड तोड़ा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 143। तो स्पेस एक्स ने अंतरिक्ष की दुनिया में एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। रिकॉर्ड ब्रेकिंग फ़्लाइट के लिए लॉन्च वाहन फाल्कन 9 रॉकेट था। कंपनी ने फाल्कन 9 रॉकेट से 143 सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजा है। इससे पहले ये रिकॉर्ड भारत के नाम था। साल 2017 में भारत ने एक रॉकेट से 104 सैटेलाइट को लॉन्च किया था। अगला क्वेश्चन देखो, किस डैनिश फ़िल्म ने भारत के अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव के 51वें संस्करण में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, into the darkness. तो डेनमार्क के द्वितीय विश्व युद्ध पर आधारित drama film into the darkness ने भारत के 51वें अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव यानी आई डबल एफ़ आई के समापन समारोह में गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता। निर्देशक एंडर्स रेफिन ने इनटू द डार्कनेस में देश के नाजी कब्जे यानी नाजी ऑक्यूपेशन के दौरान डैनिश लोगों के जटिल भावनात्मक उथल-पुथल के कालक्रम को दर्शाया है। मंदारिन यानी मैंडरिन नाटक दी साइलेंट फॉरेस्ट को दो शीर्ष सम्मान मिले। सबसे पहले सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरुष और दूसरा सर्वश्रेष्ठ निर्देशक। I double F I fifty one special mention award को भारतीय निर्देशक कृपाल कलिता को उनकी असामी फ़िल्म ब्रिज के लिए प्रस्तुत किया गया है, जो ग्रामीण असम में वार्षिक बाढ़ के कारण होने वाले जीवन के कष्टों को दर्शाता है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो प्रसिद्ध अभिनेता और निर्देशक विश्वजीत चैटर्जी को Indian personality of the year का पुरस्कार दिया गया। अगला क्वेश्चन देखो, 25 जनवरी 2021 को किस राज्य ने अपना स्वर्ण जयंती राज्य दिवस यानी गोल्डन जुबली स्टेटहुड डे मनाया है? तो इसका सही जवाब है option number C, Himachal Pradesh. तो 25 जनवरी 2021 को हिमाचल प्रदेश ने अपना स्वर्ण जयंती राज्य दिवस मनाया। इसी दिन 1971 में हिमाचल प्रदेश भारत का 18वां राज्य बन गया था।
राजकीय स्वर्ण जयंती समारोह शिमला के ऐतिहासिक रिज ग्राउंड में आयोजित किया गया। यह वही जगह है जहां पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 25 जनवरी 1971 को एक बड़ी सभा को संबोधित किया था ताकि भारत के संघ के 18वें राज्य के रूप में हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जा सके। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो भारत का पहला इंडोर स्की पार्क किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में बनाया जाएगा? तो इसका सही जवाब है हिमाचल प्रदेश। बात करें यहाँ पर हिमाचल प्रदेश की तो इसके नेशनल पार्क्स में आता है Pin Valley National Park, Indrakila National Park और खीरगंगा नेशनल पार्क। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय और सीएम है जयराम ठाकुर। अगला क्वेश्चन देखो, थाईलैंड ओपन बैडमिंटन महिला एकल खिताब यानी विमेंस सिंगल टाइटल किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number A Carolina Marin. तो स्पेन के कैरोलिना मारिन ने महिला एकल थाईलैंड ओपन बैडमिंटन एकल खिताब हासिल किया। ओलंपिक चैंपियन रहे मारिन ने शीर्ष वरीयता प्राप्त ताई त्ज़ु यिंग को दूसरी बार हराया। विक्टर एक्सेलसन ने हंस क्रिस्टियन को हराकर पुरुष एकल खिताब जीता। डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसन ने पुरुष एकल थाईलैंड ओपन बैडमिंटन एकल खिताब का दावा किया है। बात करें यहाँ पर थाईलैंड की तो इसकी कैपिटल है बैंकॉक और करेंसी है थाई बात। अगला क्वेश्चन देखो, zoological survey of India ZSI की हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारतीय सुंदरबन कितनी पक्षियों की प्रजाति का घर है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 428। तो हाल ही में zoological survey of India ZSI status के प्रकाशन के अनुसार भारतीय सुंदरबन, जो दुनिया के सबसे बड़े मैनग्रोव वन का हिस्सा है, पक्षियों की 428 प्रजातियों का घर है। ZSI द्वारा इस महीने की शुरुआत में प्रकाशित birds of the Sundarban biosphere reserve की प्रकाशन न केवल सुंदरबन के एविफोना को दस्तावेज करता है, बल्कि सभी प्रजातियों से विस्तृत वितरण और स्थानीयता डेटा के साथ व्यापक फोटोग्राफिक फील्ड गाइड के रूप में भी कार्य करता है। भारतीय सुंदरबन, जो 4200 वर्ग किलोमीटर में फैला है, में 96 रॉयल बंगाल टाइगर्स जो 2020 में अंतिम जनगणना के अनुसार शामिल हैं। यह एक विश्व धरोहर स्थल और रामसर साइट भी है। अगला क्वेश्चन देखो, आर्थिक सामाजिक मामलों पर उच्च स्तरीय सलाहकार बोर्ड में संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस भारतीय को नामित किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B Jayati Ghosh. तो भारतीय विकास अर्थशास्त्री जयती घोष संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन द्वारा नियुक्त एक उच्च स्तरीय सलाहकार बोर्ड में नियुक्त 20 उत्कृष्ट हस्तियों में शामिल हो गई हैं, जो संयुक्त राष्ट्र महासचिव को कोरोना के बाद की दुनिया में वर्तमान और भविष्य की सामाजिक आर्थिक चुनौतियों का जवाब देने के लिए सिफारिशें प्रदान करेंगे। यहाँ पर तस्वीर में देख सकते हैं, संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों के विभाग यानी UN department of economic and social affairs डीईएसए ने घोषणा की कि आर्थिक और सामाजिक क्षेत्रों में उनके बौद्धिक नेतृत्व के लिए विश्व स्तर पर प्रसिद्ध 20 प्रमुख हस्तियां संयुक्त राष्ट्र के दूसरे उच्च स्तरीय सलाहकार बोर्ड का गठन करेगी। अगला क्वेश्चन देखो, flying blind India's quest for global leadership नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है option number B, Mohammad Zeeshan. तो यहाँ बुक का नाम है flying blind India's quest for global leadership. इसके लेखक हैं फॉरेन अफेयर्स कंसल्टेंट यानी मोहम्मद जीशान, यहाँ तस्वीर में देखिए, और इसके पब्लिशर्स हैं पेंगुइन रैंडम हाउस। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो gazing eastwards of Buddhist monks and revolutionaries in China नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब था रोमिला थापर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यास्मीन बतूल किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, तीरंदाजी या आर्चरी। तो कारगिल के चांचिक की यास्मीन बतूल असम के गुवाहाटी में पिछले वर्ष हुए खेलो इंडिया गेम्स में केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का प्रतिनिधित्व करने वाली पहली महिला बनी। यहाँ पुनः तस्वीर में देख सकते हैं। गुवाहाटी में खेलो इंडिया यूथ गेम्स में क्वालिफायर राउंड में तीरंदाजी नुसरत रहमान और यास्मीन बतूल ने हिस्सा लिया है। अंडर 17 रीकर्व इवेंट में ये दोनों युवा लड़कियां वाइल्ड कार्ड एंट्री थी। बात करें यहाँ पर जम्मू और कश्मीर की, तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर है आर के माथुर। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो first BTR accord day Assam में मनाया गया। नेशनल वोटर्स डे 2021 की थीम है making our voters empowered, vigilant, safe and informed. SpaceX ने सिंगल रॉकेट से 143 सैटेलाइट्स लॉन्च की हैं। फिफ्टी फर्स्ट I double F I में golden peacock award into the darkness को दिया गया है। हिमाचल प्रदेश ने अपना golden jubilee statehood day celebrate किया। Thailand open badminton women single title Carolina Marin ने जीता है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार Indian Sundarbans 428 species of birds का घर है। UN high level advisory board में इंडियन जयती घोष का नाम दिया गया है। Flying blind India's quest for global leadership book Mohammad Zeeshan ने लिखी है और यास्मीन बतूल आर्चरी से जुड़ी हुई हैं। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, आर्थिक सामाजिक मामलों पर उच्च स्तरीय सलाहकार बोर्ड में संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस भारतीय को नामित किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, स्पेस एक्स ने एक रॉकेट से कितने सैटेलाइट लॉन्च कर भारत का रिकॉर्ड तोड़ा है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.